वेरी गुड मॉर्निंग योडीबडी मैं सभी का सौगत करता हूँ फिजीज ग्यान मुकेशनेक चैनल पर बहुत इंपॉर्टन्स वीडियो है क्यूंकि बच्चे बहुत सारी कन्फूजन में रहते हैं ऐसे बच्चे के लिए इस वीडियो को अंतक देखना क्योंकि बच्चों आप लोगों को हैा ना काटेगरी वाइज रैंक आपकी पकड़ने वाले है या इन सब का यूज है इस सब्सके विडियो में इस वीडियो में ठीटल में इंफिरमेशन है जैसे कि बच्चो इस पर आपका नाम रहता है, full name, date of birth, यह हमारे सुमिश्चर में एक student होने ने बेजा है, ठीक है, तो यहाँ पर candidate type कोन सी है, मतलब महराष्टर type A, type B, other महराष्टर से student होता है, category SCA, applied EWS किया नहीं किया, सब कुछ इसमें, आप लोगों को grievances में, क्योंकि आ one by one, तो applied tuition fees किये, इसने नहीं किये है, TFWS नहीं किया है, minority है या नहीं है, सब कुछ चीज़े इसमें clarify कीगी है, उसके बाद में candidate name गलत है, सही है, physics, math और chemistry की यहाँ पर बराबर आपके percentile, total percentile बराबर है कि नहीं, candidate name है, physics, mathematics, JEE का भी score के अंदर पकड़ा गया है, उसके चीज़े बच्चो, university, sorry, state, देखो, यहाँ पर दीख रहा है, आपको state general merit rank, जैसे कि इसको 1506, वैसे आपका R.I. क्या, university wise general merit number R.I. क्या, category R.I. के नहीं, उसके अंदर आपका कितना rank है, university wise category merit rank मिलेगा, यहाँ पर सब कुछ चीज़े मिलेगी, तो ये card आपको, आपको, इसे की batch A, batch 1, 2, 1 batch इसकी 60 के रहती है, तो इसका classification कैसे होता है, यह और इसके और भी नीचे page बच्चो, वीडियो को छोड़ना मत, like करना है, share करना है, जादा से जादा शेयर करो बच्चो, और हमारा target बच्चो की 1,00,000 सब्क्रेबल करना है, लेकिन प्यार आपका है बच् institute level quota होता है, 12 seats होती है, management quota से वो जो famous college है, वो पैसे लेके बच्चो यह seat भरी जाती है, और यह fees कम जादा हो सकती है, जही main quota जो होता है, 15% यहाँ पे उसके लिए आपको जगा दिये जाती है, 9 seats, 60 में से 9 seats, 15 बराबर है, महाराष्ट स्टेट होम युनिसिटी, मतलब जैसे आपके उनिसिटी राइंग दिया है, उपर मैंने जैसे आप लोगों को बताया ना, यह उनिसिटी जनरल मिरिक नंबर, तो वो दिया है, तो यह इसके 27 seat होंगे, 27 seat होंगे, महाराष्ट स्टेट और ध्यान होम युनिसिटी, मतलब जैसे कि मैं हो अवरंगबाद का, मुझे पुने मैं admission, तो मैं other unicity से आता हूँ, तो उसके लिए भी 12 seats होती है, total 60 seats है, additional seat जो बच्चों, tuition fees wear system, इसमें 3 seat मतलब 5% जगा होती है, AWS के लिए 10% टेक कोटा होता है, ठीक है, उसका distribution निचे आपको दे रहा हूँ, बच्चों यह बहुत importance है, बच्चों को लगता state rank से ही मिलता है, आप लोगों का आपका category wise, male हो, female हो, इसके उपर भी depend करता है, university wise भी आपका rank consider किया जाता है, यह सबी चीजों को माहिने रखते हुए, इस seat को distribution किया जाता है, जैसे management quota की 12 seat से उसमें female हो, male हो, कोई भी हो, उससे कोई लेना देना नहीं होगा, वो 12 seat का इसे भी भर आपको कोई reservation नहीं है, open, OBC, SC, ST, कुछ भी नहीं, ठीक है, आप देखो, जैव, home, university, 27 seat से उसका distribution कैसे किया जाता है, 11 to 12 open के लिए, आप बोलेंगे, sir, 11 है 12, दोनों में से एक बताओ, बच्चों वोने क्या branch wise depend करता है, civil branch, mechanical branch, CS branch, वो आगे पीछे कर सकते हैं, लेकिन कम से उसको 11 open की seat या 12 लेना ही पड़ेगी, लेकिन, इसमें तीन लेडिस का कोटा female, देखो, female का rank मिलता है, female rank, तो उससे भी आप लोगों को फाइदा होता है, female की तीन seat है, reservation है, उससे उन लेडिस का कोटा इसमें भरा जाता है, home, university से, उसके बाद में अगर OBC हो, तो 5-6 उसमे इसे 2 ladies compulsory बच्चो female के लिए, 3-4 seat, SC के लिए 1 ladies compulsory है, SC के लिए 1 seat होगी, NT के लिए 3, अब NT में भी, NT A, NT B, NT C, ऐसे होता है, इसलिए 3 seats है, विजे के लिए 1 seat है, बच्चो, defense कोटा के लिए 1 seat है, और 1 या 2, ऐसे, अब 1 या 2, और में क्यू लिखा है, या 2 में क्यू लिख है, बच्चो, उसका reason है, बच्चो, वो branch-wise shift कर सकते, other university के लिए 12 seat से, और ये 12 seat बच्चो, आपको 6-7 open के लिए, 1 या 2 OBC के लिए, 1 SC के लिए, 1 ST, NT के लिए, और विजे के लिए, ऐसे 60, रही बात, देखो, मतलब बच्चो, जिन बच्चे को home university से पुना में पढ़ाय वा वही CH branch के लिए, बात करनाओं में CH branch की home university है, इसलिए 99.50, इस परसंटल पे उच्चो को college मिलाता, या rank-wise भी बोल सकते, ठीक है, वही महराष्टे से, मतलब other university से हो, तो उस बच्चे को, वो college 99.70 पे मिलेगा, आप बोलेंगे कैसे, क्योंकि बच्चो, ओपन के लिए, इदर 11-12 seat है, और यहाँ पे 6 या 7 seat है, इसलिए other university का, जो भी इसका rank होगा, ज्यादा मतलब, COP college में CH branch में, यहाँ पे 50 rank पे जो बच्चा था, उसको वो seat मिल रही थी, वही इदर 70 rank है, उसको seat मिल रही है, other university, क्योंकि उसकी लिए जगव कम है, यह बता रहा हूँ आप लोगों क ठीक है, तो इस हिसाब से आप लोगों को category wise rank, जो scorecard जो बता रहा हूँ इतना चिला चिला के भाईया, इसके लिए importance है, आपको female की, आप देखो कभी-कभी female की अगर जगा कम है, female student कम है, इंजिनिंग को और कम भी आती है आपकी मालूमात के लिए, क्योंकि उज़ादा करक student, नेट के थूँ जो medical college है, तो इंजिनिंग करने वाली जो ladies quote है, वो कम होता है, तो शायद बच्चो, CVP college में, ladies के 99.50 जो student लग रहा था, वही unicity की जो लड़की है, उसको 99% L पे भी college मिल सकता, आधा percentage का भी difference हो सकता है, ठीक है ना, और rank में भी near about 100 rank से भी difference हो सकता है, मतल चीजों को अच्छी तरह से समझना बहुत ही जरूरी है, कि यह जो सिद्ध बता रहा हूं, क्योंकि बच्चों को जब भी option form बरना है, तो मेरा कहां rank, कौन से rank पर कौन सा college मिलेगा, यह study करना बहुत जरूरी है, जो बच्चे study रात दिन करेंगे, वीडियो देखेंगे, व क्या क्या गलती करनी नहीं चाहिए, कैसे form बरना चाहिए, डिटल में वो आप लोगों को यहां पे पूरी डिटल यहां पे आप लोगों को PPTI दोरन दे देंगे, टोटल सीट है 60, यह तो पता है सबको, additional seat of tuition fees, 3 seats होते, लेकिन 5% में बोल सकता हूं, और EWS यहां पे open के सबसे में target, आप लोगों कोई scorecard, rank card, rank card, rank का scorecard भी बोल सकते हैं, इसको कोई problem नहीं है, यह आपको download करना है, मतलब क्या है, मैंने वीडियो बना के रखा है, जिन बच्चे ने नहीं किया, यह कर लो, क्यूंकि इस से आप लोगों को, देखो यहां पे लिखा है, Government of Maharashtra State, Common for admission first year undergraduate technical course of engineering and technology of academic year 2020, तो यह please सभी student को मैं गुजारिश कर रहा हूँ, कि आपका यह card बिना आप लोग grievances नहीं कर पाओगे, क्या आप grievances करना चाते हो, तो तुरंट जाके, पहले सबसे पहले, मुझे बता है, rank card, बहुत अभी भी बहुत सारे बच्चे ने upload नहीं किया है, sorry, upload over release लिए जादा आता है, बच्चो, हम लोग upload वीडियो करते रहते हैं, इसलिए हमारे दिमाख में वह ही होता है, तो बच्चो, share करना है, और इस वीडियो को boost up देने के लिए share करना है, और साथ में बच्चो, इस channel को बहुत support, बहुत प्यार दिया है, अब भी तक, वैसे ह एक ही मैने में, जब तक आप लोग admission लेने वाले तब तक हमारा target है कि एक लाख सब्क्राइबल बने, तो ये आपके कारण बन सकते है, आपका प्यार, आपका हमेशा इस वीडियो को रहे वाले attachments ही बन सकता है, चुरो, thank you, और best luck for your study and future.